हालो स्टुडेंट्स, SBN ओनलाइन क्लाशेज में आपका स्वागत है मैं सुरें अंदर सिंग जाट और अपन पढ़ रहे हैं 12th की केमेस्ट्री उसमें अपने जो सॉलिडी स्टेट है उसको लगबग लगबग पढ़ चुके यह अंतिम चरण में मतलब यह चेप्टर इसमें आप आज डिस्कस करेंगे विदुत्य गुंद्रमों के आदार पर ठोसों का वर्गी करण मतलब जो विदुत्धार एक वो उसमें प्रवाइत होगी या नहीं होगी इसके आदार पर अपन ठोस जो पदार थे हैं उनका वर्गी करण देखेंगे तो जो ठोस पदार थे हैं इसके आदार पर आप सारे जानते हो तीन तरह के होते हैं चालक फिर अर्द चालक और कुचालक चालक आर्द चालक और कूछालक देगो नौर्मल तो डेफिनिसन है से होती बैज चालक किन पदार्थों को वोलते हो कंडेक्टर जिनमें विदुधरा का प्रवाह हो जाए या जिसमें आवेश जो है न वो प्रवाहित हो जाए अगर आवेश प्रवाहित हो जाएगा तो विदुधरा का चालन हो जाएगा अगर चालन हो जाएगा तो वो प्रवाहित चालक होंगे कुछ चालक कौन से होंगे जिनमें विदुधरा का चालन नहीं होगा चाहे आप उसको गरम करो, ठंडा करो, दाब लगाओ, कुछ भी लगाओ चालन हो गई नहीं, हाना वो कुछ आलक होंगे विदुदारा प्रवायत होगी नहीं, आविस उसमें चले गई नहीं और अर्ध चालक कौन से होंगे, अर्ध दारन अर्ध चालक मलब कभी चालक जैसे विवार करेंगे, और कभी कुछ आलक जैसे अब ऐसे नहीं यह अपनी मर्जी में आ गया है इनके आज चालक जैसे तो आज चालक जैसे करेंगे, हाना फिर दूसरे दिन कुछ आलक जैसे ऐसे नहीं ये अपने उपड़ी पैंड करता है जो अर्ध चालक पदारत है उनको चालक जैसा भी ये कराने के लिए अपन क्या करेंगे उसको थोड़ा सा टेंप्रेचर बढ़ा देंगे टेंप्रेचर बढ़ा ते वो अर्द चालक एक वो चालक जैसे विवार करेगा अगर टेंप्रेचर बढ़ा देंगे तो जो अर्द चालक है वो कैसा विवार करेगा चालक के समान विवार करेगा और जो अगर टेंप्रेचर नोर्मल टेंप्रेचर रखेंगे या या और कुचालक ओंग एक तरह से कुचालक नौर्मल टेंप्रेचर के उपपर कुचालक होंगे अब इस टाफ में ऐसे क्या है कि आरद्चालक था वो चालक बन गया तेंप्रेचर अपन ने कम रखा तो फिर वो कुचालक ही रह गया ऐसी क्या चीज़ ये इसके इंदर देख ता वो कुछ अलग कुछ अलग ही रहेगा अब ता आप में ऐसे क्या जद्धू है देखना इदर आप अभी तक आपने सब का ऐसे पड़ावा है कि कोई भी जो एटम होगा उसमें एक नुकलेस होगा तो मालो है अपने नुकलेस है फिर उसके बाहर है जो है ना वो इलेक्ट यह से गरोंगे उसके अंधर उतने उतने उसमें इलेक्ट्रोन ऐसे बठते जाएंगे है अ आब यहां तक जो भाहत्म होगा सब सोडिया में ना एंता था जाएंगे ने एक ही वाहत्वाग के पिर जैसे लीथियम में गए, तो दो कोस होंगे, तो बायतम कोस दूसरा होगा, फिर सोडियम में तीसरा होगा, फिर पोटेशियम में चोथा, पुल मिला कि जितना उसका पीरेड नमबर होता है न, उतने हैं उसके कोस होते है, समझ गे कि मतलब ऐसे पहले आवरत में है, तो इक ही होगा इसका दूसरे आवर्त में अगर को इताय होगा तो 遠ी होगा अगर 7 और 30 में हो तो साथ सateur उप को आधा कोस नहीं है समिजगए कि मेरी पिर अपने अनंत बोलते हैं उस लेक्ट्रौन को को हटाने के लिए जैसे एलेक्ट्रोन को हटाए तो अनंतक महोते तो है अनंतक पर अब तक कि जो और सांड ये उसमें 118 तत्वे एक न्यास लिख होगे तो साथ वे कोस तक कंप्लीट हो जाएगा समझ गए मेरी बात को आठ वे में जाने की जरूत नहीं पड़ेगी तो ये स एक तो बायतम कोस कह दिया इसके अलावा इसको संयोजी कोस भी बोलते हैं जो सबसे बार वाड़ा कोस है उसको संयोजी कोस भी बोलते हैं इसमें जो इलेक्ट्रोन होंगे उन्हीं को संयोजी इलेक्ट्रोन बोलते हैं हाना तो जो बायतम कोस एक उसी का नाम है संयोजी कोस अब यह जो सियो जी कोस है उसके अलावा एक कोर कोस होता है सब में बार हाँण उसको वोलते हैं चालण कोस चालण कोस और यह जो पूरी ठ्योरी है ना चालख, अर्द nostalgia को चालख की बस यह इन दो के बीच में है इनसे कोई मतलब नहीं है अपने को संयोजी कोस और चालन कोस इन दोनों का कैसे विख्राव है इसके साफसे ही चालक ही रहते हैं कुचालक ही रहते हैं और चालक टेंपरेचर के उपर डिपेंड करते हैं तो सबसे जो बायतम कोस है वो कौन सा होगा संयोजी कोस और उसके जो बाहर होगा सेयोजी कोष के भी जो बाहार होगा उसको बोलते हैं चालन कोष अब एक एक एकम के लिए पढ़ते हैं अपने एक एकम पढ़ा जैसे सोडियम हीलियम कोई सा भी एक एकम पढ़ा तब तो क्या होगा जो बाहार एक और कोष होगा उसको चालन कोष मानते हैं ठीक है लेकिन अगर मानलो आपने एक मोल के लिए पढ़ाओ ठीक है जैसे मानलो आपने sodium नहीं लिए लिया अब sodium में भी अगर एक मोल टेईस ग्राम sodium भी ले होगे तो एक मोल एटम हो जाएंगे तेईस ग्राम में भी उसके molecular weight में जो अनुओ की संक्या होगी समान molecular weight में वो अनुओ की संक्या कितने होती है एक मोल के बराबर होती है तो एक मोल होंगे इसके अंदर 23 ग्राम में कितने मोल होंगे एक मोल एक मोल भी 6 इंटू 10 की बावर 23 प्रमाण होंगे तो 23 ग्राम इतना सही होता होगा अगर इतने से में भी 6 इंटू 10 की बावर 23 होंगे तो अब भी जब अपन अकेले एटम के लिए पड़ेंगे तब तो इसको बोलेंगे बायतम गोस को सही हो जी कोस और इसके भी जो बारवरा उसको चालन कोस बोलेंगे ठीक है लेकिन अगर अपन एक मोल के लिए पड़े या ज्यादा के लिए एक मोल से ज्यादा के लिए पड़े खूब सारे प्रमाणों के लिए पड़े तब क्या बोलेंगे यह जो चालन कोस एक इसका नाम हो जाएगा चालन बैंड चालन बैंड और जो संयोजी कोस एक इसी का नाम हो जाएगा संयोजी बैंड संयोजी बैंड इसका ऐसे होता क्यों है जैसे यह एक ही था अपने पास में इसको मैं छोटा बनाता हूँ देखना इ अब कोई दूसरा लेओगे तो ये बायतम आएगा फिर कोई तीसरा लेओगे तो ये बायतम आएगा ऐसे ऐसे आएगे ना फिर मानलो कोई चोथा लेओगे ऐसे लेंगे अब ये जो बायतम बायतम कोष्ट वाले ना ये वाले ये मानलो ये वाले जो बायतम कोष्ट वाले ज की में इसमिल आई ज्यादा बढ़ी नहीं होता हैं इतना इतना भी बढ़ा है जुकिन आपको दिख जाया है मतलग क्या होस्किक क्या होगा अगर 6 कि पर 23 की पर तो यह जो कोष क जो अपने को एक लाइन दिख 그래도 अपको ऐसे Chen to this ki power 23 line दिखेंगे ऐसे पास पास में, ऐसे ऐसे पास पास में अगर याएँ मोल भी दिखेंगे तो अगर ये Chen to this ki power 23 रेसे पास पास दिखेंगे तो एक course नहीं कि क्या बन जाएगा? Band समझे मेरी बात को इतनी सी तो छोटी सी बात हैं कि जब बायतम कोस है उसको सेयो जी कोस बोलेंगे और जो सेयो जी कोस है उसके अंदर जो उसके भी जो बाहर वाड़ा कोस है उसको चालन कोस बोलेंगे अब यह तो एक एटम के लिए पढ़ा है अब तक जो भी पढ़ा है वो एक एटम के लिए पढ़ा अगर अपने एक मोल के लिए एक साथ देखे तो जो संयोजी कोश है वो क्या हो जाएगा चालन संयोजी बैंड हो जाएगा और चालन कोश क्या हो जाएगा चालन बैंड हो जाएगा अब बस अगर यहां तक काणी समझ में आगी तो आगे कुछ ही नहीं है इसके अंदर यह कह तो जो चालख पदार्त है उसमें क्या होगा जैसे मालुग नाबिक और उसके बाद में डिरेक्टि अपने माल लेते हैं इसको सयोजी बैंड सईयोजी बैंड और यह जो हो गया उसको बोल देते अपनकों सा चालन बैंड अब ऐसे तो आपको समझा ही दिया मैंने कि यह सईयोजी बैंड नाम कहां से है यह दो चीजे तो पर चली गई अब इन दोनों के अंदर जो अंत्राल होगा उसको बोलते हैं वर्जित उर्जा अंत्राल इसको क्या बोलोगे वर्जित उर्जा अंत्राल उर्जा अंत्राल यह ना आपके फिजिक्स में भी आएगा अगर आप यहां समझ लोगे 100 jeq जादा जोड़ नहीं रोगा तो इसके दोनों के बीच का जो उर्जानत्राल होगा वर्जित उर्जानत्राल ह list जब भी कोई कोंष होगा जैसे पहले हुए पहले है फिर ये दूसरा हों सब्सक्ति cucinap वोर्ठ यह कुछिनाँ कुछ जो पृत्म को से हूं इसकी हुतिए माइनस Só टीनियों की माइनस तीन पॉर्या और इन दोनों के बीच का उद्जान्त फ writings हो गया गे इन दोनों के बीच का उद्जान्तरा ए दस पॉइंट दो आएगा तो इसे से आगे चलते जाएंगे, कम होती जाएंगे, लास्ट अनंत वाले पर जीरो होगी, तो सबसे कम उर्जा होने हैं, पहली में होती है, फिर लास्ट में जीरो वाले होगी, वो सबसे ज्यादा होगी, कि यह तो माइनस का है, हाना, तो यह दो चीजे होगी, तो इन में भी, जो स जी तुर्जान तरा लोगा अब जो इलेक्ट्रोन है कि मालू यहां गूमते हैं सहीयोजी गोशन में जो बायतम गोशन के वह वाड़े और जो चालकबदार्त हैं उसमें यह सहीयोजी बैंड और चालन बैंड दोनों एक दूसरे को ओवरलेप केवे रहते हैं ओवहर लेप किया होुरह का मतलब ैसे होता है कि जैसे मालो यह सहीं पड Stevens코500 है और यह चालन यद दूसरे को उपर ऐसे रहेंगे समझ़ए कि मेरे बात को ऐसे अइक दूसरे के ऊपर रहेंगे सहीं बांती संञे मालो तो अब ये विदुदारा का जो प्रवा होता है ना वो तब ही होता है जब इलेक्ट्रोन चालन बैंड में आई तब भी विदुदारा का प्रवा होगा अगर सेयोजी बैंड में रहेंगे तब विदुदारा का प्रवा नहीं होता है विदुदारा का प्रवा इस लेनी होता यह नापिक से स Find Bent में जब तक रहेंगे तब तक सारे Elektron हर custard के नापिक से बंदहे रहें रहेंगे तो नापिक से जब तक वो बंदहेखे रहेंगे तो नापिक से जभी डुधारा का चालन क सरेंगे जभी तर छालन तो मुक्त evaluation करते हैं मुक्त Thus का मतलब येशी कैसे free आपको ऐसे बांध दिया जाए सबको कुर्शी पे फिर अब चालो कैसे चलोगे तो वह तुद्धारगा चालोगे अगर आप मालो कोई चार्ज हो चार्ज हो चाय एलेक्ट्रोन और चाय प्रोट्टोन तो नहीं चल पाए हों को एक तो वह तुद्धारगा प्रवाणी होगा तो मुक्तवस्ता में होगे तब भी दुद्धारगा चालन होगा ठीक है तो ये सारे चार्ज केरियर हैं चार्ज केरियर कम लोग आवेसों का वाहक तो एक तरह से इलेक्ट्रोन भी चार्ज केरियर हो गया तो आवेस वाहक हो गये तो इलेक्ट्रोन जब तक ये संयोजी को मालनो मैंने इसको ऐसे लिख दिया ये वाडा को बैंड जो है वो संयोजी बैंड है यहां कर लेते हैं पर ये वाडा संयोजी बैंड है और जो यह वड़ा बेंड है वो माल लो चालन बेंड है जालन बेंड अब जो चालक पडार थे उनमें ये सेयोजी बेंड और ये चालन बेंड एक दूसरे को ओरलेप के वे रहेंगे या तो यह या फिर इन दुनों के बीच में जो उर्जा अंत्राल होता है वो बहुत कम होता है समझगे तो इसके में जो उर्जा अंत्राल है वो या तो बहुत कम होगा या फिर एक दूसरे को ऐसे overlap किया वे रहेंगे यह यह यहां तक और यह यहां तक आप दोनों में से कोई सी भी language हूज में ले सकते हो, या तो आप यह कर सकते हो कि एक दूसरे को overlap की हूँ है, एक का इंधा में बोलते हैं, आतिव्यापन करना, तो एक दूसरे को वो कर रखे हैं इनोंने दोनोंने, ओर लेप कर रखे हैं, तो इलेक्ट्रोन जो सहयोजी बैंड में हैं, वो ही चालन बैंड में भी हैं, हैक नहीं है, मालो यह यहां तक आ गया नीचे वाड़ा, यह वाड़ा, चालन बैंड यहां से शुरूओके यहां तक आ गया, यहां तक यहां तक तो जो चालन बेंड में जो सेयोजी बेंड में इलेक्ट्रोन है यहां वाले वो इस चालन बेंड के अंदर भी है ऐसे ऐसे हो गया और लेप का मतलग दो तो जो सेयोजी बेंड में इलेक्ट्रोन होगा वो चालन बेंड में होगा यह जो चालन में होगा वो सेयोजी यह फिर दूसरे से थोड़ा सा अंत्राल से देख लो कि इन दोनों के अंत्र है न अंत्राल बहुत कम है इतना सही है तो अगर हल कासा भी टेमप्रेचर बढ़ेगा तो टेमप्रेचर जब भी बढ़ता है तब इलेक्टान उच उर्जा इस्तर में जाता है और नहीं जाता है या temperature बढ़ाने का मतलब होता है उसको उर्जा देना उर्जा है न वो तिये e equal to 3 by 2 kT ये जो thermal energy है उसका सुत्र होता है तो सुत्र से आपको कोई लेना देना नहीं है आपको तो energy से मतलब है अगर temperature बढ़ेगा तो जो thermal energy है वो बढ़ेगी बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी जो ताप ये उर्जा बढ़ेगी बस इतना सा मतलब है आपको सुत्र याद हो नहीं हो कोई मतलब नहीं हो अलांगि सुत्र फीजिक्स में है तो आपको याद तो करना पड़ेगा तो जैसे ही आप ताप बढ़ा रहे हो इसका सीधा सीधा मतलब है कि आप उस पदार्थ की उर्जा बढ़ा रहे हो बस इतना सही है अगर आप इसकी ताप बढ़ा होगे इसके इलेक्ट्रोनों की उर्जा बढ़ेगी तो एकर इलेक्ट्रोनों की उर्जा बढ़ेगी और जहा यह बंदे वे नहीं है तो आप बैटरी से जोड़ोगे उसमें भी दुदारा का प्रवा हो जाएगा क्योंकि वो मुक्त इलेक्ट्रोन वो चलेंगे अगर चलेंगे तो प्रवा कोई तो भी दुदारा वोलते हैं अगर आवेज चल गया तो भी दुदारा हो गई कुछ चलग जो है उसमें उलटा है थोड़ा सा शिस्टम उल्टा नहीं है मलोब ठोड़ा सा इसके थोड़ा सा अलग है वस इसमें भी ऐसे ही रेगा यह चलन और और इसके अन्दर बी ऐसे ही क्या रहेगा संयों जी बेंड रहेगा संयों जी बेंड रहेगा इसके अंदर भी ऐसे क्या रहेगा संयों जी बेंड रहेगा यह चालन बेंड और यह संयों जी बेंड अब दोनों के अंदर जो डेल्टा इजी है ना या जो डेल्टा इजी से डिनोट करते हैं इसको तो यह पिर इसको वर्जित उर्जानत्राल का एदो आप तो इंदी में तो जो वर्जित उर्जानत्राल है ना वो खूब ज्यादा होता है समझगे मेरी बात को यहां से आप कितनी भी एनर्जी दो इसको इस एनर्जी का कोई प्रवाव नहीं पड़ेगा मतलब यह वाए कि यहां से जो भी एलेक्ट्रोन एक वो कितनी भी एनर्जी देने से इसमें नहीं जाएगा समझगे मेरी बात को जैसे थान कत्ती एनर्जी दे दे थान एक दे सो मासो लेना का मेस्ट्री महा तुप्रण कर दो अगर जाएगा नी तो मुक्तवस्ता मेरे एगा नी अब उसमें बैट्री जोड़ो चै कोई दूसरा सोर्स जोड़ो अगर वो इलेक्ट्रोन चलेगा नी समझे के मेरी बात को तो मैंने अब भी तक क्या क्या बता है आपको संयोजी कोस क्या होता है बायतम कोस जो एक उसी को संयोजी कोस बोलते है फिर दूसरे नंबर पर क्या बता है चालन कोस क्या होता है संयोजी कोस के बाहर इलेक्ट्रोन मुक्त तवस्ता में पाया जाते है उनको चालनकोस बोलते हैं ठीक है दोनों के बीच का जो उर्जानत्राल है उसको बोलते हैं वर्जीत उर्जानत्राल फिर उसके बाद में मैंने आपको क्या बताया वर्जीत उर्जानत्राल के बाद में कि जो चालक पधात है उनमें या तो जो वर्जीत उर्जानत्राल है व इस दूजावा जो है उसमें अच्छो पहले से मुक्तवस्ता मुझा तुरंती प्रवाओ बीना उर्जादी ये विए ताप बढ़ा यह चालन भूजाएंगे तो विदुदारा का प्रवाओ ऑगा क्योंकि मुक्तवस्ता में जाएंगे और दूसरा अपने इधर पर आग कु इतने वर्जी तूर जी तूर्जा नंतराल है कि आप कितनी देद दोसको उसके बाद भी थे जित बैंड के जो इलेक्रोन है वो पलता प्रवा क्वंद धो अनुग सवी जन्हें तो इस तो वाट चल अर्य कुछ अलग आप और शऺघा करें समझ जाओगे अर्द चालक जो पदारत हैं उसमें देखो ताप बढ़ाओगे तब तो चालक अगर ताप नहीं बढ़ाओगे तब कुछ चालक अब आप समझ गए होंगे पूरा खेल किसका है इस वर्जित उर्जान तराल का है इस दिखा तो फूरा खेल है अगर इसमें बहुत ज्यादा होता है तो चालक और भी कुछ चालक होते है अब इसमें जो अर्द चालक पदारत होते हैं उसमें क्या होता है जो संयोजी बैंड है वो और जो चालन बेंड एक वो उन दोनों के बीच का जो उर्जांतराल है वो जो चालन खुदारतें उनसे तो क्या होता है ज्यादा मलब बिना टेंप्रेचर दिये ये चालन कोस में जाएंगे नहीं इलेक्ट्रोन और जो कुछालन खुदारतें एक उनसे ये वर्जित उर्जा अंदर इस उर्जा अंत्राल को पार करके और चालन गोश में चले जाएंगे अगर यह चालन गोश में चलेगी उलेक्टोन एक बार तो फिर वो विदुद दारा का प्रवाह हो तो चालन गोश्म चल जाएगा तो चालक जैसे विवार करेंगे अगर ताप नहीं बढ़ाया समझ रहे हो अगर ताप नहीं बढ़ाओगे इस पदार्थ का तो ताप नहीं बढ़ाओगे तो यह जो इलेक्ट्रोन है ना वो इसमें जाएंगे नी बीना ताप दिये नहीं जा तो इसमें क्या हो जाएगा यह दूसरी बात कुचालक पदार्त बिना ताब दिए किसमें ओंगे तोड़ा से थोड़ा सा बढ़ाते क्या हो जाएंगे चालक बन की तो अरत हेरा कि और कब्लालग है इसकी वजह से इसको क्या बोलेंगे ताप बढ़ाएंगे तब तो चालक नहीं बढ़ाएंगे तब कुचालक तो इन दो वज़न से कि कभी चालक और कभी कुचालक इसलिए इसका नाम क्या कह दिया इन्होंने कुचालक आर्ध चालक कह दिया अब देखो इसमें चालक पदार्थ है उसमें अगर आपने ताप बढ़ा दिया तो फिर विदुद्धारा का कम प्रवावने लग जाता है ऐसा क्या कारण है इसका कारण ही है सिमपल सा इसमें पहले से बहुत सारे इलेक्टरोन रहतें बिना ताप बढ़ा ही एक जो सायोजी कोस के लेक्ट्रोन चालन कोस के अंदर भी रह गोगी तो वह एलेक्ट्रोन चलने की गोशीज करेंगे जैसे चलेंगे तो वह आपस में टकराएंगे टकरा टकरा की वह वहीं रुकेंगे तो एक तरह से उसकी चालकता कम हो जाएगे अगर चालक वजा आत्तों का ताप बढ़ा दिया न तो उसकी विदुदारा का चले जाएगे अगर और ज्यादा चले गए तब क्या हो जाएगा यह एक तरह से ज्यादा आपस में टकराने लग जाएंगे तकराने लग जाएंगे तो वह रुकने लग जाएंगे इसको आप सिंपल होर्म लेसे ऐसे देखो मालो एक रूम है उसका इस पेस कितना है बीस इस रूम के अन्दर पांच वच्चों को छोड़ो आराम से दोड़ सकते अब उस ही रूम में आप क्या कर दो तीस वच्चे बीस वच्चे बैठने की जगए बस आपने ताप देखकर कर एक तरह से एंइरजी देखकर के उसमें कितने वच्चे भी ढढ़ दिए और उनको म दोड़ो वो दोड़ पाएंगे के पचांस वचे वह आपस में टकरा टकरा मूंड मां तो फिर डाले बस इससे जादा कुछ ही नहीं होगा आना तो यह वाली खान ही होती है चालकों में मलब आपने उनको एनर्जी दे करके पहले से चालन जितना हो सकता था उतने एलेक्ट्र होना आगे कि उसके बाद में जब उस विदू बैटरी से उस तार को जोड़ोगे तो वो जब चलने की कोशीज तो करेंगे पर वो आपस में टकराएंगे तो आपस में टकराएंगे तो वह ही रुकेंगे हाना तो वो बच्चे वाले एक्जाम्पल से आप समझ गयोंगे कि चालक जो पदारत हैं उसका टेंपरेचर के उपर क्या परवा होते हैं तो चालकों में टेंपरेचर बढ़ाओगे तो चालक ताक अगुण क्या हो जाएगा कम अर्ध चालकों में टेंपरेचर बढ़ाओगे तो चालक ताक अगुण बढ़ जाएगा या विदू धारत ज् और कुछालगों में बच्चों के जैसे ओप जी की नीति जियान की अभवियां कि आई सोच लियो वैं साथ बनानी हाना दो चारगों तो जुगाड करके इदर उदर से और दो चारगा तो आओ ही आपन हाना बाकी प्रैक्टिक लग रहा है तो फिर विन चाहिए किया है खेद आपको अप्रवाव अलग बात होगी तो अपन ने विदूतिये पता होगी जो गुंद्र में ओपड लिया इसको मैं आपको लिखवा देता हूं सबसे पहले आप लिखोज ऐसे बनाओ चालक आर्दचालक और कुचालक ऐसे सारणी बनाओ बस